पहली कॉलर जुड़ गई हैं, बात कर लेते हैं। कमला जी हैं चंडीगढ़ से हमारे साथ, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी।
नमस्कार।
हाँ जी, ऐसे है कि मेरे को ना बी पी शुगर थायराइड भी है और खर्राटों की समस्या ज्यादा है।
ठीक है, एज क्या है आपकी?
और मेरी सिक्सटी फोर।
जी।
मैम आप हेल्दी हैं क्या? बहुत ज़्यादा?
हाँ हाँ जी, मेरा सेवेंटी फाइव है जी।
ठीक है ठीक है। हाँ देखिए, थायराइड वालों को अक्सर खर्राटे आते हैं, ये भी निशानी है थायराइड होने की कि खर्राटे आने लगते हैं। आ, मैं आपको दो नुस्खे बताता हूँ, आप लिख लें अलग अलग, और इससे थायराइड तो आपका ठीक भी हो सकता है पूरी तरह अगर आप नुस्खा लिख लें। थायराइड के लिए देखिए धनिया तीन सौ ग्राम, इसकी तादाद ज़रूर लिखें, इसका वज़न लिखना ज़रूरी है। धनिया तीन सौ ग्राम, मेथी सौ ग्राम, आंवला सौ ग्राम और गोंद मोरिंगा सफ़ेद, गोंद मोरिंगा सफ़ेद, सफ़ेद वाला ही लेना है, सौ ग्राम। इनको पाउडर बनाएं और वो दवा जो आप खाते हैं उसके साथ ही ये भी आप दिन में एक बार या दो बार खाएं पानी के साथ, गर्म पानी पांच बार पिएं तो थायराइड ठीक होगा, तो ये आपका वेट भी ठीक होगा, और वेट ठीक होगा तो खर्राटे ठीक होने चाहिए। अब बी पी शुगर का इलाज भी ज़रूरी है, ये कभी भी हमें तकलीफ़ में डाल जाता है। बी पी से हमें फालिज हो सकता है, लकवा, पैरालिसिस जिसे कहते हैं। तो एक ऐसी भी दवा है जो इन दोनों का बड़ा ख्याल रखती है, शुगर को भी स्थिर रखती है। वो दवा भी खाते रहें जो आप खाते हैं, और जैतून का सिरका ख़रीद लें और एक बार या दो बार दिन में, देखिए पानी में तीन चम्मच टी स्पून मिलाकर एक गिलास पानी में रोज़ एक बार या दो बार पीना चाहिए। तो इन दोनों बीमारियों पर कड़ी पहरेदारी करता है और शुगर का भी बहुत ख्याल रखता है। आप अगर लगातार लें तो आप सेहत की ज़िंदगी गुजार सकते हैं।
नेक्स्ट कॉलर है नागपुर से पुष्पा जी हमारे साथ, स्वागत है आपका।
हाँ, मैं मेरे बाल बहुत झड़ रहे झड़ रहे और पतले हैं ज़्यादा, तो घने करने के लिए कुछ मेडिसिन वगैरह होंगे तो बता।
जी मैम, आपकी एज कितनी है?
मेरी है सिक्सटी।
सिक्सटी।
हाँ।
जी।
बाल झड़ रहे हैं तो एक अच्छी दवा बताता हूँ, एक रॉ मटेरियल आता है जिसे कहते हैं
हाँ।
गोंद सफ़ेद मोरिंगा, सफ़ेद मोरिंगा का गोंद लें, सफ़ेद होता है ये, लाल वाला ना लें। गोंद मोरिंगा सफ़ेद, ये सौ दो सौ ग्राम ख़रीद लें और आधा ग्राम रोज़ाना पानी में मिलाकर, दूध में मिलाकर, बग़ैर चर्बी के दूध में मिलाकर या गाजर के जूस में मिलाकर रोज़ाना एक बार लिया करें तो आपके बाल अच्छे होने मुमकिन है।
बात करते हैं अगले कॉलर से, भूमि हमारे साथ जुड़ी हैं एम पी से। स्वागत है आपका। हेलो।
हेलो।
हाँ जी भूमि जी, आपका सवाल क्या है?
मेरे को गैस की प्रॉब्लम है, मैं मेरी एज फिफ्टीन ईयर है और मुझे गैस की प्रॉब्लम है। मुझे बहुत दिक्कत होती है, कभी भी कहीं भी भी पेट में दर्द होने लगता है, कुछ भी होने लगता है, मैं कुछ खा नहीं सकती, पता मैं खाना नहीं खा सकती अच्छे से, ये नहीं कर सकती, वो नहीं कर सकती, ऐसा होता है मेरे साथ।
जी
और मैं बहुत जगह की दवाइयाँ चला चुकी हूँ लेकिन मुझे आराम नहीं मिल रहा है उससे।
ठीक है।
ठीक है, देखिए एक ही सांस में आपने सारी बातें कह दी। अगर मैं एक सांस में सारी बातें कहूँ तो आप समझ ही नहीं पाएंगे, इसलिए मैं सांस ले लेके बात करता हूँ। एक नुस्खा ख़ुद बनाइए और ख़ुद इस्तेमाल कीजिए, फ़ायदा उठाइए। आपके घर में दो मरीज़ हैं या इससे ज़्यादा मरीज़ हैं, आप सबका ठीक होना मुमकिन है। देखिए अभी मैं नुस्खा बता रहा था, ये काफ़ी मशहूर है अपनी कामयाबी के साथ। आ, मेथी दो सौ ग्राम, मेथी दो सौ ग्राम, मेथी का दाना, और धनिया दो सौ ग्राम, और आंवला दो सौ ग्राम, और सौंफ दो सौ ग्राम, खूब बारीक पीसें और इसको आप जैतून का नमक डेढ़ सौ ग्राम या दो सौ ग्राम भी ले सकते हैं। इसको मिक्स करें और एक एक चम्मच, आधा आधा चम्मच से एक एक चम्मच तक दिन में दो बार इस्तेमाल करना शुरू करें। खाने से पहले करें या बाद में। पानी आप गर्म पिएं पांच बार एक दिन में। अभी इतनी छोटी उम्र है आपकी, अभी से फ़ायदा शुरू हो जाना चाहिए, नहीं तो आपकी दूसरी समस्याएं भी शुरू हो सकती हैं।
यू पी से नेक्स्ट कॉलर सरला गुप्ता जी, स्वागत है आपका।
हाँ, मैं आगरा से बोल रही हूँ। ज़रा मैं तीन महीने से प्रयास कर रही हूँ, मेरी बेटी से बात करवा दीजिए, मुझे बहुत बड़ी समस्या है।
मैम बात कीजिए।
और मुझे कौन सी, हाँ बेटी से बात करवाइए।
हम्म।
जी जी, आदाब अर्ज़, आगरा वालों
हाँ न, हाँ न, हाँ नमस्कार वैद्य जी, आदाब।
आदाब।
हाँ हाँ जरा हाँ
बताइए बताइए, मैं मैं सुन रहा हूँ, बताइए।
हाँ मुझे मुझे जो है कॉन्स्टिपेशन की बहुत बड़ी समस्या है एक साल से, और मेरी एज है अठहत्तर साल, और मुझे गर्म चीज़ कोई सूट नहीं करती है। कृपया आज मुझे आप अच्छी तरह बता दीजिए, मैं आपकी बहुत तारीफें देख रही हूँ, तीन चार महीने से आपका प्रोग्राम देख रही हूँ।
ठीक है ठीक है, आ, बहुत धन्यवाद। देखिए, आप लिखेंगे तो आपको फ़ायदा होगा, नहीं तो आप उसकी क्वांटिटी ख़राब करेंगे तो नुस्खा ख़राब हो सकता है, तो इसलिए लिख लें। देखिए, सौंफ लीजिए दो सौ ग्राम, सौंफ दो सौ ग्राम, धनिया दो सौ ग्राम, आंवला दो सौ ग्राम, ये तीनों चीज़ें ठंडी हैं, ठीक है। अब इसमें मिलाइए मेथी दो सौ ग्राम, मेथी का दाना। ये चार चीज़ें हो गई, दो दो सौ ग्राम लेनी है। और इसमें एक आता है नमक, जिसे कहते हैं नमक जैतून। ये देखने में नमक जैसा ही होता है लेकिन जायके में नमकीन नहीं होता। ये डेढ़ सौ ग्राम लें और इसमें मिला के घर में पाउडर बनाएं। पिसा पिसाया कुछ लाना नहीं है, सब घर में ही पीसना है। और इसका एक एक चम्मच दो या तीन बार खाने से पहले खाया करें गर्म पानी के साथ। और आपको देखिए फ़ायदा बहुत जल्दी होगा, लेकिन आपको ये सारा मटेरियल जो एक किलो पचास ग्राम होता है तकरीबन, ख़त्म करके ही चैन लेना है। आपका रोग मुक्त होना मुमकिन है।
नेक्स्ट कॉलर सुमन है कोलकाता से हमारे साथ। स्वागत है सुमन जी।
जी नमस्कार।
नमस्कार।
आदाब।
जी बोल रहे थे कि हमको सर में बहुत ज़्यादा दर्द है, करीब तेरह साल से दर्द है और थायराइड भी है बहुत ज़्यादा, छः सात साल से थायराइड भी है और कमजोरी भी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है और चूल भी बहुत चू रहा है। इसके समस्या से बताइए। और पीरियड नहीं आ रहा है, पीरियड छः सात महीना बाद आ रहा है।
मैम एज क्या है आपकी, आयु?
आयु है तेरह तीस साल और हाथ गोड़ में जलन रहता है, आंखों में जलन रहता है, यही दिक्कत है।
हम्म हम्म ठीक है
थायराइड भी है
जी। थायराइड है ना सात आठ साल से है।
उम्र भी बहुत कम है। आप मेरी बात समझ लें कि क्या करना है आपको। तो देखिए, एक नुस्खा बना लें। पहले एक एक्सरसाइज बताता हूँ, इतने आप लिखने की तैयारी कर लें। देखिए, ये जो सर में दर्द है, आंखों में जलन है और हाथ पैरों में जलन है, ये सब जाएगा। एक एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, एक नुस्खा बनाना पड़ेगा घरेलू। देखिए ये ये देख रहे हैं आप, मैं जो एक्सरसाइज कर रहा हूँ ये आपको तीन मिनट करनी है रोज़ाना। एक साथ नहीं कर पाएंगे तो एक एक मिनट करके भी कर सकते हैं, आधा आधा मिनट करके भी कर सकते हैं। ये तीन मिनट आपको ये और तीन मिनट ऐसे ऐसे पूरी तरह मोड़ दें, यहाँ आ जाती है ये, ये ठोड़ी हमारी, देखिए यहाँ आ जाती है, है ना। ये तीन मिनट करना शुरू करें रोज़ाना। इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं लेकिन तीन मिनट ही काफ़ी है अगर आप परेशान ना हो तो। ये तो हुआ फिजियोथेरेपी यानी एक्सरसाइज, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। और एक नुस्खा बनाएं और वो है धनिए का दाना तीन सौ ग्राम लेना है। धनिया, सूखा हुआ धनिया तीन सौ ग्राम, आंवला सौ ग्राम, मेथी सौ ग्राम और गोंद मोरिंगा सफ़ेद, सफ़ेद वाला गोंद मोरिंगा ही लेना है, सफ़ेद वाला, लाल वाला नहीं। सौ ग्राम लीजिए और इसको पाउडर बना के एक एक चम्मच सुबह शाम खाइए। आप देखेंगे कि हर महीने आपका थायराइड लेवल की तरफ जाने लगा। आपके डॉक्टर और आप खुद भी रिपोर्ट देखेंगे कि हर महीने कम हो रहा है और सात आठ महीने में अक्सर गोली ही छूट जाती है। अभी मत छोड़ना वो गोली, डॉक्टर के मशवरे से वो कम करते जाएंगे गोली की पोटेंसी और एक दिन आपकी गोली छूटेगी, फिर ये नुस्खा भी छूट जाएगा और आप नॉर्मल ज़िंदगी गुजार पाएंगे।
कश्मीर से अगली कॉलर हैं साइमा, स्वागत है आपका।
अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम सलाम।
वालेकुम सलाम।
जी हकीम साहब, मैंने एक महीने पहले फ़ोन किया था। मेरी उम्र चौबीस साल है और मुझे वाइट डिस्चार्ज, पी सी ओ डी और छाती में दर्द, नज़ला, ज़ुकाम और डाइजेशन की प्रॉब्लम थी।
हम्म हम्म
तो आपने मुझे बताया था माजून आर केयर और कलौंजी नमक। शुक्र अल्लाह का, और आप तो मेरे लिए फरिश्ते से कम नहीं हो, मुझे उससे काफ़ी रिलीफ मिला।
हम्म
तो अब मैं, मैं अब मेरा सवाल ये था हकीम साहब, जो इन सालों में जो मेरा वज़न घट गया है उसे मैं कैसे बढ़ा सकती हूँ?
बहुत शुक्रिया।
उसके साथ दवाई के साथ साथ मैं और क्या ले सकती हूँ वज़न के लिए?
अच्छा, नज़ला वगैरह ठीक हो गया? और
हाँ, अभी धीरे धीरे ठीक हो रहा है।
अच्छा बेटा, अभी मत लीजिए वो दवा, पहले आपका मिजाज बदल जाए।
थोड़ी ठंडा मिजाज था ना आपका। ये दवा आपको पाँच महीने के आसपास खानी है, ज़्यादा या कम, तो आप पूरी तरह ठीक हो गई। अभी तो आप खुशी में आपने कह दिया, लेकिन मैं इतने मुझे इत्मीनान नहीं है कि आप पूरी ठीक हैं। और बिल्कुल दवा छोड़ना नहीं पाँच महीने से पहले। आप जिन डॉक्टर के तहत बात कर रही हैं, मैंने बताया मैंने, लेकिन मेरे डॉक्टर हेल्पलाइन नंबर पर हर वक्त तैनात रहते हैं आपकी खिदमत के लिए। उनके मशवरे से दवा छोड़ना, दवा बता देता हूँ मैं, लेकिन अभी लेना नहीं, ठीक है बेटा। देखिए, गोंद मोरिंगा आता है सफ़ेद, गोंद मोरिंगा सफ़ेद वाला ही लेना, और ये अभी इस्तेमाल नहीं करना है आपको। जब आपकी ये बीमारियां चली जाएं तो आधा ग्राम रोज़ाना लें। और ये जो आपका नारियल पानी आता है इसमें मिलाकर पी लिया करें दिन में एक बार, लेकिन अभी बिल्कुल नहीं लेना। आप कह रही हैं आपको फ़ायदा हो गया, लेकिन मैं अभी इत्मीनान नहीं है जब तक आप पूरा इलाज ना करें, जब तक आप इसको कृपया ना लें ताकि आपको मुकम्मल फ़ायदा हो सके।
कुरुक्षेत्र से श्यामलाल जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी।
नमस्कार।
आदाब।
जब ये मेरी मिसेज को पीत हो जाता है, लाल लाल दाने हो जाते हैं
हम्म।
एलर्जी टाइप हो जाती है,
सारे शरीर से। उम्र साठ साल है।
एलर्जी टाइप हो जाती है, चकत्ते से हो जाते हैं लाल लाल।
हाँ जी हाँ जी।
हाँ देखिए, आसान इलाज है। आप जैतून का नमक आता है, वो दो चुटकी रोज़ाना पानी में मिलाकर, जैतून का रसायन कहते हैं इसे, मिलाकर रोज़ाना एक बार या दो बार पिला दिया करिए। सौ ग्राम भी ले लेंगे तो इनकी बीमारी के लिए काफ़ी होना चाहिए।